दोस्तों ipl मैच नंबर 41 और 42 में शानदार परफॉर्मेंस करने के बाद आज मैं ये चाहता हूं कि आप लोग राजस्थान मुंबई टीम के बीच होने वाले ipl में वीडियो में शेयर की गई इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करते हुए हमेशा की तरह खुद से अपना कंप्लीट फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना इंडिपेंडेंट तरीके से ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग को विन कर लो। अब दोस्तों मैं जानता हूं मेरे कुछ भाई लोग ये जरूर बोलेंगे अगर यार विन करना इतना ही आसान है तो तू खुद क्यों विन नहीं कर लेता। दोस्तों मैं उन सबको बताना चाहूंगा भाई मैं खुद तो विन करता हूं लेकिन साथ में अपने सब्सक्राइबर भाइयों को भी विन करवाता हूं। अगर आपको कोई डाउट है तो आप लोग आज हमारा ये वीडियो देखने के बाद हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लेकिन ध्यान रखना वीडियो देखने के बाद telegram channel ज्वाइन करना है, पहले ज्वाइन मत करना। अब दोस्तों आज आप लोगों का दूसरा सवाल ये होगा, क्या भाई सच्चाई में राजस्थान मुंबई टीम के बीच होने वाले ipl मैच नंबर 44 में हम आसानी के साथ खुद से अपना फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग को विन कर सकते हैं? तो फिर दोस्तों ipl मैच नंबर 44 में इन्वेस्टमेंट या टीम कॉम्बिनेशन बनाने से पहले मेरी एक बात अपने दिमाग में सेट कर लो कि भाई इस दुनिया में आसान और फ्री में कुछ नहीं मिलता, हर चीज की आपको कीमत चुकानी पड़ेगी। मान लो अगर आप लोग ये चाहते हो भाई मैं पढ़ लिख के गवर्नमेंट ऑफिसर बन जाऊं, तो दोस्तों उसके लिए आपको कम से कम छह महीने या साल भर की तैयारी करनी पड़ती है। अब जब दोस्तों आप लोग फैंटेसी में विन करना चाहते हैं तो आप लोग तैयारी क्यों नहीं करते? मैं आप लोगों को आज इस बात की गारंटी देता हूं, अगर भाई आज आप लोग 20 से 25 मिनट मेरे साथ मिलकर तैयारी करेंगे और इस वीडियो को पूरा देखेंगे और वीडियो में बताई गई एक एक बात को ध्यान से सुनेंगे, तो भाई आज होने वाले इस टी ट्वेंटी मैच में अगर आप ग्रैंड लीग में पहले खुद से पांच छह टीम कॉम्बिनेशन बना के खेलते थे, तो आज इस टी ट्वेंटी मैच में आपकी टीम पहले के मैचेस के कंपेरिजन में अच्छा परफॉर्मेंस करेगा। अगर आप हेड टू हेड खेलते थे या तीन मेंबर खेलते थे तो आपकी टीम पहले के कंपेरिजन में आज इस टी ट्वेंटी मैच में अच्छी परफॉर्मेंस करेगी। वो भाई कैसे क्यों, इसी के लिए तो आज आपको वीडियो देखना है। अभी दोस्तों मैंने आपको कुछ सेकंड पहले वीडियो में बोला कि भाई इस दुनिया में कुछ भी आसान नहीं है और कुछ भी फ्री नहीं है, आपको हर चीज की कीमत चुकानी पड़ेगी। अब दोस्तों आप मेरा ही एग्जांपल ले लो, रोजाना मेरे द्वारा वीडियो में शेयर की गई इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल कर ना जाने कितने लोग फायदा उठा विन करते हैं, ना जाने कितने लोग दोस्तों फैंटेसी खेलना सीखते हैं, लेकिन वो लोग वीडियो पे लाइक नहीं करेंगे, ना ही दोस्तों वीडियो पे comment करके कभी ये बताएंगे कि भाई आपके द्वारा शेयर की गई इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल कर कल हमने अपना फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना और विन कर लिया। इसलिए दोस्तों मुझे रोजाना अपने वीडियो में 15 से बीस हजार रुपए का ये फोन का गिव अवे रखना पड़ता है, ताकि मैं आप लोगों को जगा सकूं, ताकि मैं आप लोगों से ये जान सकूं कि भाई आप लोगों के दिल में क्या चल रहा है। अब दोस्तों अगर बात करें, कल हमारा वीडियो देख के हमारे भाई दीपक ने ये मोबाइल फोन बिल्कुल फ्री में विन कर लिया। अगर आप लोग भी आज चाहते हैं इस फोन को बिल्कुल फ्री में विन करना, आप में से किसी एक लकी विनर को ये फोन बिल्कुल फ्री में मिल सकता है। करना भाई आपने कुछ नहीं है, देखो वीडियो पूरा देखोगे उससे दो फायदा होगा। पहला कि आज इस टी ट्वेंटी मैच में आपके विनिंग के परसेंटेज के जो चांस है वो इंक्रीज होंगे। दूसरा, अगर आप लोग हमारे लकी विनर मिलते हैं तो फिर दोस्तों आपको बिल्कुल फ्री में ये फोन मिल जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों करना क्या है, पहला तो वीडियो पूरा देखा, दूसरा वीडियो पे लाइक करना और तीसरा वीडियो के नीचे comment डालना। अगर दोस्तों मुझे आपका comment पसंद आया तो बिल्कुल फ्री में ये फोन आपका हो सकता है। लेकिन ध्यान ये देना, वीडियो को लाइक और नीचे comment करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर दोस्तों आप लोग हमारे लकी विनर नहीं बन पाएंगे। अब दोस्तों आज वीडियो में सबसे पहले तो मैं आपको राजस्थान टीम के प्लेयर प्रोफाइल के बारे में बताऊंगा और मैच शुरू होने से पहले ये समझाऊंगा कि भाई जैसे कि राजस्थान टीम का बल्लेबाज बटलर है, अगर आज ये रन बनाएगा तो एमआई टीम के गेंदबाजों के सामने क्यों रन बनाएगा, अगर आज ये रन नहीं बनाएगा तो एमआई टीम के कौन से गेंदबाज कैसे क्यों इसे आउट कर सकते हैं। इसी तरह दोस्तों सब बल्लेबाजों के बारे में बारी बारी करके आपको समझाऊंगा। और मैं ये मानता हूं अगर आपको एक बार भाई ये चीज पता चल गई कि ये बल्लेबाज क्यों रन बनाएगा क्यों रन नहीं बनाएगा, तो यार आप लोग आराम से खुद से बेहतर फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना ग्रैंड लीग स्मॉल लीग को विन कर सकते हैं। इसी तरह दोस्तों मैं आपको टीम के गेंदबाजों के बारे में समझाऊंगा कि भाई टीम के जो गेंदबाज चहल और ट्रेंट बोल्ट है, अगर आज ये एमआई टीम के बल्लेबाजों को आउट करते हैं, कौन कौन से बल्लेबाजों को आउट करेंगे, कैसे क्यों आउट करेंगे, अगर ये एमआई टीम के किसी बल्लेबाज को आउट नहीं कर पाए तो कैसे क्यों आउट नहीं कर पाएंगे। ताकि दोस्तों अगर आपको ये चीज मैच शुरू होने से पहले ही पता होगी कि आज इस टी मैच में ये गेंदबाज कितना विकेट ले सकते हैं, कैसे ले सकते हैं, तो यार बड़ी सिंपल सी बात है, आप लोग खुद से अपना बेहतर फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना बिल्कुल ग्रैंड लीग स्मॉल लीग को विन कर सकते हैं। अब दोस्तों बात बड़ी सिंपल सी है, जैसे आप लोग रोजाना हमारा वीडियो देख के खुद से अपने कंप्लीट फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना इंडिपेंडेंट तरीके से ग्रैंड लीग स्मॉल लीग को विन करते हैं, सेम उसी तरह अगर आज मुंबई टीम का कोई मेंबर या खिलाड़ी आज हमारी इस वीडियो को देख ले तो उससे ipl 2022 में अपनी पहली जीत मिल सकती है। कैसे क्यों ये भी मैं आपको समझाऊंगा। दोस्तों पहले ध्यान ये देना कि जो राजस्थान टीम के ओपनिंग बल्लेबाज है बटलर पडिक्कल, दोनों अच्छे बल्लेबाज है। एमआई टीम को आज ये मैच विन करना है तो भाई जोस बटलर को जल्दी आउट करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों अगर आप राजस्थान टीम के बैटिंग प्रोफाइल को देखेंगे तो आपको पता चलेगा बटलर ने आठ टी ट्वेंटी मैच में चार सौ निन्यानवे किया, औसत इकहत्तर का स्ट्राइक रेट वन है, तीन सेंचुरी दो हाफ सेंचुरी के पास है, यानी आठ में से पांच मैच में बड़ी पारी खेली है। और यह भी कहा जा सकता है कि बटलर ने टीम के लिए पचास परसेंट से ज्यादा रन भी स्कोर किया, यानी एमआई टीम को बटलर को आउट करना है और बटलर को कैसे आउट कर सकती है मैं समझाऊंगा। दोस्तों देखिए एमआई टीम के पास एक गेंदबाज है जिसका नाम जसप्रीत बुमराह है। अब दोस्तों राजस्थान और मुंबई टीम के बीच जब पिछला टी ट्वेंटी मैच खेला गया तब भी मैंने मुंबई टीम को चिल्ला चिल्ला के समझाया था कि भाई जसप्रीत बुमराह से गेंदबाजी कराना बटलर के सामने, अगर बटलर का विकेट चाहिए तो उसी टी ट्वेंटी मैच में एमआई की टीम ने बुमराह को टुकड़ों में इस्तेमाल किया और जब दोस्तों बुमराह गेंदबाजी करने आता बटलर बुमराह को रिस्पेक्ट देता और बाकी गेंदबाजों के सामने कड़ाके की बल्लेबाजी करता। दोस्तों जो पिछला T twenty match Rajasthan Mumbai team के बीच खेला गया उसी टी ट्वेंटी मैच को उठा के देख लीजिए, जसप्रीत ने पंद्रह बॉल बटलर के सामने करी थी, बटलर ने इसके सामने ग्यारह रन बनाया और आखिर में जाकर जसप्रीत ने इसे आउट किया था। दोस्तों मैं एमआई टीम को एक ही सलाह दूंगा कि भाई आज इस टी ट्वेंटी मैच को विन करना है तो बटलर को आउट करना है और बटलर को आउट करने के लिए भले ही भाई जसप्रीत बुमराह से लगातार तीन ओवर पावर प्ले में गेंदबाजी करानी पड़ जाए, आप लगातार तीन ओवर गेंदबाजी करा लो, क्योंकि पिछला जो टी ट्वेंटी मैच खेला गया था उसी टी ट्वेंटी मैच में जसप्रीत ने पावर प्ले में दो ओवर गेंदबाजी की, लेकिन फिर एक कमजोर कड़ी बेसल थम्पी को गेंदबाजी दी और थम्पी के एक ही ओवर में जोस बटलर ने इतना सारा रन बटोरा कि जसप्रीत की कमी जो है कंप्लीट हो गया। इसलिए आज इस टी ट्वेंटी मैच में पावर प्ले में पूरा प्रेशर बना के रखना है, तो जसप्रीत को बैक टू बैक तीन ओवर गेंदबाजी दो और साथ ही साथ जो पदिकल बल्लेबाजी करता है, पदिकल को भी राइट आर्म तेज गेंदबाज परेशान करता है, इनकी टीम में जसप्रीत है, साथ में पदिकल का विकेट चाहिए तो भाई ऋतिक से भी गेंदबाजी कराओ। अब दोस्तों मैं आपको एक चीज कह रहा हूं, ये वही एमआई की टीम है जो ये साल ipl को शायद विन ना कर पाए, लेकिन यही एमआई का टीम अगले साल इन्हीं प्लेयर के साथ ipl को विन कर लेगा। तो दोस्तों ऐसा क्या हो जाएगा कि यही खिलाड़ी टीम को मैच विन कराएंगे। बस दोस्तों फर्क इतना है कि टीम का जो गेम प्लान है वो फिलहाल काम नहीं कर रहा। पिछले टी ट्वेंटी मैच में मैंने कहा था लखनऊ टीम के सामने कि एमआई टीम को विन करना है तो क्विंटन डिकॉक के सामने ऑफ ब्रेक गेंदबाज का लगातार इस्तेमाल करना, लेकिन दोस्तों इनकी टीम ने उसी टी ट्वेंटी मैच में ऋतिक से सिर्फ दो ओवर गेंदबाजी कराई और ऋतिक ने अच्छी गेंदबाजी भी की, ना जाने उसके बावजूद ऋतिक को गेंदबाजी क्यों नहीं मिली। तो सिंपल सी बात है, अगर भाई आज आपने अपना फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाया, आपने बटलर को टीम में लिया, पदिकल को अपनी फैंटेसी टीम में लिया, आपने बटलर को कप्तान बनाया, पदिकल को वाइस कप्तान बनाया, तो फिर भाई अपनी फैंटेसी टीम से जसप्रीत और यहां से ऋतिक इन दोनों को बाहर कर देना जीएल में, क्योंकि दोस्तों अगर आपने इन दोनों को और मुंबई टीम के इन दो गेंदबाजों को अपनी फैंटेसी टीम में लिया तो आप जीएल विन नहीं कर पाओगे। क्यों विन नहीं कर पाओगे? क्योंकि दोस्तों अगर आप लोग ये चाहते हो बटलर रन बनाए, आप चाहते हो पदिकल रन बनाए और इनके सामने एमआई की टीम ने बुमराह और ऋतिक से गेंदबाजी कराई, तो फिर भाई कंडीशन ये हो जाएगा कि भाई ये बल्लेबाज या तो रन बनाएंगे या फिर ये गेंदबाज विकेट चटकाएंगे, यानी चारों में से कोई एक ही काम हो सकता है, या तो रन बनेगा या विकेट गिरेगा। इसलिए दोस्तों आप ग्रैंड लीग में दो फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन आज बना सकते हैं। एक टीम में बटलर पदिकल को लो, उस टीम में जसप्रीत और ऋतिक को मत लो। दूसरी टीम में दोस्तों बटलर और पदिकल में से किसी एक को भी मत लो, उस टीम में जसप्रीत और ऋतिक को लो। और अब मैं आपको रियलिटी चेक भी थोड़ा सा करवाऊंगा। बटलर बटलर के सामने बुमराह पचपन बॉल में उनचास रन देके चार बार आउट किया, आउट किया नहीं किया, किया ना, तो इसलिए कहता हूं भाई गेंदबाजी कराओ। ऋतिक शौकीन पहली बार गेंदबाजी करेगा, पदिकल राइट आर्म तेज गेंदबाज बुमराह 18 बॉल में 12 किया, दो बार आउट हुआ, आउट हुआ। राइले मैद्रिद के सामने चार बॉल में सात किया, एक बार आउट हुआ। राइले मैद्रिद दोस्तों बटलर के सामने अच्छी गेंदबाजी नहीं कर पाया क्योंकि बटलर ने इसके अट्ठारह में उनतालीस बना लिया, यानी एकमात्र जो गेंदबाज है एमआई की टीम के पास वो जसप्रीत बुमराह है। अब दोस्तों आज मेरे कुछ ऐसे भाई होंगे जो ये सोचेंगे कि भाई मैं जसप्रीत को अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान बनाऊं, भाई बिल्कुल बनाओ। अब आपने कप्तान बनाया, आप चाहोगे विकेट चटकाए, विकेट चटकाए तो कौन से बल्लेबाजों के विकेट चटका सकता है ये आपको ध्यान में रखना है और उसी चीज को ध्यान में रखकर अपना फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाना। और दोस्तों ध्यान देना, जब एमआई की टीम ने अपना पिछला टी ट्वेंटी मैच राजस्थान टीम के साथ खेला था, उसी टी ट्वेंटी मैच में मैंने जसप्रीत को अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान बनाया था। क्यों कप्तान बनाया था? क्योंकि मैंने आपको समझाया था कि जसप्रीत बुमराह लेफ्ट हैंड बल्लेबाजों के सामने राइट हैंड के कंपेरिजन में अच्छी गेंदबाजी करता है और उस टी ट्वेंटी मैच में राजस्थान का टीम तीन लेफ्ट हैंड बल्लेबाजों के साथ खेला था, यशस्वी जायसवाल था, पदिकल था, शिमोन हेटमायर था, यानी तीन तो लेफ्ट हैंड हो गए, मतलब इसके विकेट चटकाने के चांस क्या हुए, इंक्रीज हुए। गारंटी नहीं दे रहा कि लेफ्ट हैंड का चटकाएगा, भाई मैं चांस पे एक टीम बनाता हूं, मैंने चांस लिया कि भाई तीन लेफ्ट हैंड बल्लेबाज हैं तो आज जसप्रीत को विकेट मिल सकता है। इसी तरह भाई मैंने देखा कि जोस बटलर के सामने भी अच्छी गेंदबाजी कर रहा है, उसका भी विकेट चटका सकता है, तो चार विकल्प हुए। और दोस्तों इसी के चलते पिछले टी ट्वेंटी मैच में जब दोनों टीमों के बीच खेला गया तो मैंने जसप्रीत को कप्तान बनाया।
आज टॉस के बाद इसी बात का ध्यान रखेंगे कि राजस्थान की टीम ने कितने लेफ्ट हैंड बल्लेबाज को खिलाया। अगर राजस्थान की टीम ने वापस से तीन लेफ्ट हैंड बल्लेबाजों को आज खिलाया टॉप छह में, तो आप जसप्रीत को अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान बना सकते हैं। अब दोस्तों ये तो बात हुई आपकी बटलर पडिक्कल की, लेकिन तीन पे कौन बल्लेबाजी करेगा? तीन पे दोस्तों अश्विन को भेजा पिछले टी मैच में। अश्विन की बैटिंग को लेकर मैं कोई प्रिडिक्शन नहीं दूंगा, क्योंकि दोस्तों मैं मानता हूं कि अश्विन एक गेंदबाज है जो पार्ट टाइम बल्लेबाजी कर सकता है और अश्विन जितना भी रन आपको बल्ले के साथ देगा वो सारे आपके लिए बोनस होना चाहिए। आपको अश्विन को अपनी फैंटेसी टीम में प्राइमरी गेंदबाजी के लिए शामिल करना चाहिए। क्या अश्विन आज इस टी मैच में एमआई के बल्लेबाजों को आउट कर पाएगा? इसके बारे में वीडियो में आगे चलकर रियलिटी चेक कराऊंगा। फिर दोस्तों चार पे संजू है। संजू को पिछले टी मैच में भाई लेग स्पिन ने आउट किया और संजू दोस्तों एक ऐसा बल्लेबाज है जो जब चाहे तब परफॉर्मेंस कर सकता है, ठीक है। अब आप कहोगे भाई कोई भी खिलाड़ी क्यों नहीं चाहेगा वो परफॉर्मेंस करे। देखो अगर संजू सेंसिबल तरीके से खेले तो परफॉर्मेंस करेगा। पिछला टी मैच गेंदबाजी वनिंदु हसरंगा कर रहा है, उसी टी मैच में सीधे बल्ले के साथ वनिंदु हसरंगा को छक्का मारा किसने? संजू ने। लेकिन दोस्तों उसी तरह की अगली गेंद पे रिवर्स शिफ्ट करने की क्या जरूरत थी? रिवर्स शिफ्ट करने के चक्कर में वनिंदु हसरंगा की गेंद पे बोल्ड हो गया। इसलिए मैं कह रहा हूं अगर संजू खुद से कोई गैर जिम्मेदाराना शॉट खेल के आउट हो जाए तो एक अलग बात है, बाकी एमआई टीम के जो गेंदबाज हैं शायद आज वो संजू को ना रोक पाए। तो चलिए थोड़ा सा रियलिटी चेक करते हैं। तो वही चीज अश्विन की बैटिंग को मैं साइड कर रहा हूं क्योंकि अश्विन का प्राइम फोकस मेरी गेंदबाजी पे रहेगा, ठीक है। मतलब अश्विन पे प्राइम फोकस मैं इसकी गेंदबाजी को लेकर करूंगा। संजू बैटिंग कर रहा है, सामने जसप्रीत बुमराह है, अड़तालीस बॉल में उनचास किया, दो बार आउट हुआ। अब दोस्तों ध्यान ये देना, अगर एमआई की टीम ने आज इस टी मैच में जसप्रीत को पावर प्ले में गेंदबाजी कराया तो भाई उसका मतलब ये होगा कि फिर शायद संजू के सामने ज्यादा गेंदबाजी का मौका ना मिले। लेकिन दोस्तों अगर आप जसप्रीत को अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान बना रहे हो और आप चाहते हो जसप्रीत को ज्यादा से ज्यादा विकेट चट मिले, तो इसका मतलब यह है कि पहले तो नई गेंद के साथ विकेट चटकाए, फिर जैसे ही नंबर तीन पे संजू आए तो संजू को भी आउट कर दे। इसके अलावा दोस्तों कायरन पोलार्ड ने अपनी ऑफ पेस गेंदबाजी के चलते संजू को दो बारी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में आउट किया। इसी तरह दोस्तों अगर हम टीम के लिए नंबर पांच पे बल्लेबाजी करने वाले डैल मिशेल के बारे में बात करें और नंबर छह पे बल्लेबाजी करने वाले रियान पराग के बारे में बात करें, दोस्तों इन दोनों की प्रिडिक्शन नहीं की जा सकती क्योंकि ये दोनों खिलाड़ी इतनी नीचे बल्लेबाजी करते हैं नंबर पांच और छह पे, जहां पे दोस्तों आप अंदाजा नहीं लगा पाएंगे कि कौन से गेंदबाज इनके सामने अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं, क्योंकि जिस पोजीशन पे बल्लेबाजी करते हैं गेम की उस पोजीशन पे इनको बल्ले को स्विंग करना है, गेंद बल्ले का संपर्क हुआ गेंद बाउंड्री के बाहर जाएगा, संपर्क नहीं हुआ तो ये लोग आउट हो जाते हैं। वैसे दोस्तों मैं एक ही सलाह दूंगा, डेल मिशेल आपका फॉरेन है और रियान पराग इंडियन है, लेकिन रियान पराग को अगर खामोश रखना है तो अपने स्पिन गेंदबाजों का इस्तेमाल करो और जो ये फॉरेन खिलाड़ी है इसके सामने भी स्पिन गेंदबाजों का इस्तेमाल करो। अगर दोस्तों आज इस टी मैच में जो एमआई का टीम है वो अपने स्पिन गेंदबाजों का इस्तेमाल इन पांच और छह नंबर के बल्लेबाजों के सामने करेगा तो टीम को काफी फायदा मिलेगा। अब दोस्तों आप लोग शिमोन हेटमायर के बारे में जानना चाहेंगे, क्या भाई ये बल्लेबाज आज परफॉर्मेंस कर सकता है? पिछली बार जब खेला तब तो परफॉर्मेंस किया था, ध्यान ये रखना आठ टी ट्वेंटी मैच में इसने दो सौ सत्ताईस रन किया, छप्पन का औसत एक सौ इकहत्तर का स्ट्राइक रेट है। अगर दोस्तों आज इस टी ट्वेंटी मैच में एमआई का टीम शिमोन हेटमायर को रोकना चाहे तो वह इसके सामने भी स्पिन गेंदबाज से गेंदबाजी करा सकती है, क्योंकि ipl 2022 में मैंने एक बात जो नोट किया कि शिमोन हेटमायर ने स्पिन गेंदबाजों को पूरी रिस्पेक्ट दिया है और तेज गेंदबाजों के सामने रन बटोरे हैं। और दोस्तों जो ये राजस्थान की टीम है इनकी टीम में दो बल्लेबाज, एक तो बटलर, एक शिमोन हेटमायर है। अब देखो, आप बटलर को अपनी ग्रैंड लीग की फैंटेसी टीम में ले रहे हो, कप्तान बना रहे हो, वेल एंड गुड है, क्योंकि परफॉर्मेंस करेगा, आप जीएल विन करने के चांस हैं। इसी तरह शिमोन हेटमायर को लिया, परफॉर्मेंस करेगा और विन करने के चांस है। लेकिन दोस्तों जब आप लोग बटलर को अपनी एक फैंटेसी टीम में ड्रॉप करते हो और शिमोन हेटमायर को ड्रॉप करते हो तो कुछ जरूरी बातों का ध्यान रखना है। देखो, जब जोस बटलर को अपनी फैंटेसी टीम से बाहर करोगे या शिमोन हेटमायर को अपनी फैंटेसी टीम से बाहर करोगे तो एमआई टीम के ऐसे गेंदबाज को अपनी फैंटेसी टीम में लेना है जो तो दोस्तों या तो परफेक्ट यॉर्कर डाल सकता है, क्योंकि दोस्तों ये ipl 2022 में जोस बटलर ने ज्यादातर जो बल्लेबाजी की है उसमें यॉर्कर गेंदबाजों के सामने परेशान रहा है, या फिर जोस बटलर को बाउंसर डालना, ठीक है। एमआई टीम में अगर आपको ऐसा कोई गेंदबाज नजर आए जो यॉर्कर डाल सकता है, बाउंसर डाल सकता है, तो वो गेंदबाज शिमोन हेटमायर और बटलर को परेशान कर सकता है। अगर दोस्तों आपको ऐसा भी कोई गेंदबाज नजर आए मुंबई की टीम में जो लो फुल टॉस डाल सके, तो भाई लो फुल टॉस गेंदबाजी करने वाले गेंदबाज भी बटलर शिमोन हेटमायर को आउट कर सकते हैं। और मुझे तो ये लगता है कि जो गेंदबाज यॉर्कर डालने की कोशिश करेगा उससे की अगर यॉर्कर ना डले तो वो लो फुल टॉस बन जाती है और उन लो फुल टॉस के ऊपर भी आपको बटलर और शिमोन हेटमायर का विकेट मिल जाएगा। अब दोस्तों आपको वीडियो में समझ आया भाई एमआई टीम से जसप्रीत और ऋतिक शौकीन क्यों इंपॉर्टेंट गेंदबाज हो जाते हैं। अगर एमआई का टीम आज इनका सही से इस्तेमाल करे तो कैसे क्यों ये राजस्थान बल्लेबाजों को परेशान करेंगे। इसी तरह दोस्तों मैं आपको वीडियो में समझाऊंगा भाई आज इस टी ट्वेंटी मैच में जो एमआई की टीम के बल्लेबाज हैं वो क्यों परफॉर्मेंस कर सकते हैं, अगर वो परफॉर्मेंस करेंगे तो राजस्थान टीम के कौन से गेंदबाजों को विकेट नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों अगर एमआई की टीम को आज ये मैच को विन करना है तो भाई मैं एक सलाह जरूर दूंगा कि इस टी ट्वेंटी मैच में सूर्या को चार पे, तिलक को पांच पे खिलाए, या तिलक को तीन पे और सूर्या को चार पे खिलाए और ब्रेविस को जितना नीचे उसके बल्लेबाजी कराए, क्योंकि भाई ब्रेविस तीन पे बैटिंग करता है। अगर एमआई टीम के बल्लेबाजों को अच्छा स्टार्ट नहीं मिला तो ब्रेविस आ जाएगा और ब्रेविस भी अगली दस गेंदों के अंदर आउट हो जाता है। भले ही भाई ब्रेविस दस बॉल में तीस रन स्कोर कर दे, लेकिन जब स्कोर कार्ड को रीड करते हो तो साठ रन पे एमआई टीम के तीन विकेट आपको नजर आते हैं। और दोस्तों ये एक ऐसा प्रेशर है जो सूर्या तिलक पे आता है, फिर सूर्या तिलक को इनिंग को बिल्ड करना पड़ता है, इनिंग को बिल्ड करेंगे तो ओवर निकल जाते हैं, फिर रन रेट को एक्सेलेरेट करने के चक्कर में ये लोग आउट हो जाते हैं। तो ये कमजोरी है एमआई की टीम की। अगर इस टी ट्वेंटी मैच में ब्रेविस को नीचे भेजा, सूर्य और तिलक को ऊपर बल्लेबाजी प्रमोशन मिल गया, तो भाई एमआई की टीम इस मैच में विन कर सकती है। तो चलिए थोड़ा सा दोस्तों बात करें टीम के बल्लेबाजों के बारे में। ओपनिंग कर रहा है आपका ईशान, पिछले मैच में आठ पे आउट हुआ, रोहित ने उनतालीस किया। ईशान के साथ दोस्तों आप लोग जानते हैं दिक्कत क्या है। दिक्कत यह है कि रोहित शर्मा ने स्ट्रिक्ट रिस्ट्रिक्शन दे रखी है ईशान किशन को, यानी स्ट्रिक्टली बोला है कि भाई तेरे को आउट नहीं होना, तेरे को विकेट पे टिक के बल्लेबाजी करना है, और विकेट पे टिक के बल्लेबाजी की करने के चक्कर में ये आउट हो रहा है। दोस्तों मैं रोहित शर्मा भाई को एक ही चीज बोलूंगा कि भाई आप ईशान किशन को बोल दो कि यार तू पहली बॉल से जाओ, जैसा तेरे को खेलना है वैसा खेल। अगर दोस्तों ऐसी बात ईशान किशन को बोल दी जाए तो ईशान किशन आज परफॉर्मेंस कर सकता है, वरना ईशान किशन एक बार फिर से फ्लॉप हो जाएगा अगर आप लोग ईशान किशन पे प्रेशर बनाएंगे। रही बात भाई रोहित शर्मा को भी मैं यही चीज कहूंगा कि भाई आपको भी खुल के बल्लेबाजी करना चाहिए, क्योंकि हमने देखा है आप भी नहीं कि स्टार्टिंग में अपना टाइम ले रहे हो, आप चाहते हो कि भाई मैं थोड़ा सा विकेट पे टिक जाऊं, लेकिन आप विकेट पे टिक नहीं पा रहे। अगर भाई आप थोड़ा तेजी के साथ बल्लेबाजी करोगे, इक्के दुक्के गेंदबाजों की क्लास लगा दी तो गेंदबाजों की जो लय वो पटरी से उतर जाएगी और एमआई टीम का अच्छा स्टार्ट मिल सकता है। यानी दोस्तों डिफेंस करने से कुछ नहीं होगा, अगर एमआई टीम आज ये मैच विन करना चाहती है तो अटैक इनका सबसे अच्छा डिफेंस हो सकता है। इसके अलावा भाई ईशान जब बैटिंग करे तो राजस्थान का टीम इसके सामने अश्विन को गेंदबाजी करा सकता है। वैसे जब पिछला टी मैच ईशान ने राजस्थान टीम के साथ खेला था उसी मैच में हाफ सेंचुरी की थी। अब भाई रोहित शर्मा पे आओ। भाई रोहित शर्मा को आप सब लोग जानते हो, लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाजों ने बड़ा तंग किया है। चेन्नई टीम में एक युवा लेफ्ट आर्म मीडियम तेज गेंदबाज था जिसका नाम मुकेश चौधरी था और मुकेश चौधरी ने इसी बल्लेबाज को आउट कर दिया था। दोस्तों आज इस टी मैच में जो एमआई की टीम है इनके सामने ट्रेंट बोल्ट नाम का गेंदबाज गेंदबाजी करेगा। अगर रोहित शर्मा ने ट्रेंट बोल्ट के लिए प्रिपरेशन किया है तो ट्रेंट बोल्ट को आसानी के साथ निकाल देगा। अगर प्रिपरेशन नहीं किया तो ट्रेंट बोल्ट परेशान कर सकता है, क्योंकि दोस्तों मेरी एक चीज का ध्यान रखिए, ट्रेंट बोल्ट वो एक गेंदबाज है जो नई गेंद के साथ इन स्विंग यॉर्कर डाल सकता है, नई गेंद के साथ सेम टप्पे से गेंद को अंदर बाहर कर सकता है। अगर आपको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप याद हो तो ट्रेंट बोल्ट से बचाने के लिए टीम इंडिया ने रोहित शर्मा को नीचे बल्लेबाजी करने को भेजा था। उसी टी ट्वेंटी मैच में ईशान किशन को ऊपर भेजा, लेकिन ना तो भाई ईशान चला उस मैच में, ना आपका रोहित शर्मा चला, यानी कहीं ना कहीं ट्रेंट बोल्ट जो है वो रोहित शर्मा को परेशान तो भाई करता है, ये तो सच्चाई और आपको माननी पड़ेगी। रियलिटी चेक कराऊंगा, ईशान किशन के सामने ट्रेंट बोल्ट है, इकतीस बॉल में बाईस किया, दो बार आउट हो गया, यानी बोल्ट के सामने रन कौन नहीं बना पाया, ईशान नहीं बना पाया। इसी तरह ईशान भाई चहल के सामने देखो उनतीस बॉल में पचास तो किया, लेकिन चहल ने भाई इसको तीन बार ही आउट कर दिया। रोहित शर्मा को देखो ट्रेंट बोल्ट के सामने सैंतालीस बॉल में चार बार आउट हो गया। यानी दोस्तों देखो आज अगर आप इस टी ट्वेंटी मैच में ग्रैंड लीग को विन करना चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, आपको ईशान, रोहित और ट्रेंट बोल्ट तीनों को अगर एक साथ एक फैंटेसी टीम में लिया तो इन तीनों खिलाड़ियों में से किन्हीं दो को अपनी फैंटेसी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन मत बनाइए। मान लीजिए आपने ट्रेंट बोल्ट को कप्तान बनाया, आप ईशान और रोहित को वाइस कप्तान बनाएंगे। आप सोच रहे हैं ट्रेंट बोल्ट विकेट चटकाए, अगर भाई ट्रेंट बोल्ट विकेट चटकाई तो पावर प्ले में गेंदबाजी करेगा, गेंदबाजी करेगा तो इन बल्लेबाजों को आउट करना चाहिए। अगर इन बल्लेबाजों को आउट कर देगा तो आपका एक बल्लेबाज फ्लॉप हो गया, आपके ग्रैंड लीग की जो टीम है वहीं पे फूस हो जाएगी। इसी तरह दोस्तों अगर आपने ईशान रोहित शर्मा को अपनी फैंटेसी टीम में कप्तान किया तो दोस्तों ट्रेंट बोल्ट को वाइस कप्तान मत करना। तो इन चीजों का ध्यान रखना कि भाई ये तीन खिलाड़ी एक साथ एक टी ट्वेंटी मैच में परफॉर्मेंस करने के चांस कम है। मैं ये नहीं कह रहा तीनों खिलाड़ी एक साथ एक मैच में परफॉर्मेंस नहीं कर पाएंगे, परफॉर्मेंस कर सकते हैं क्योंकि क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है, लेकिन दोस्तों चांस की बात कर रहा हूं, चांस कम है। रोहित शर्मा प्रसिद्ध कृष्णा की अट्ठाईस में पचास किया, दो बार आउट हुआ, अश्विन के एक सौ अट्ठारह में एक सौ दस किया, दो बार आउट हुआ, और चहल के सामने भी स्ट्राइक रेट कोई ज्यादा खास नहीं है। तो दोस्तों आपको समझ आ गया आज इस टी ट्वेंटी मैच में रोहित ईशान को लिया तो राजस्थान टीम के कौन से गेंदबाज से दूरी बनानी है, अगर राजस्थान टीम के किसी गेंदबाज को लिया तो उनके कौन से बल्लेबाजों से दूरी बनानी है। इसके बाद एक ब्रेविस आ रहा है बल्लेबाजी करने। ब्रेविस ने ipl के शुरुआती दिनों में तो अच्छा खेला, लेकिन दोस्तों आप रिसेंट टाइम में देखिए लगातार पिछले दो टी ट्वेंटी मैच में लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाजों के सामने आउट हो जा रहा है। इसी टी ट्वेंटी मैच में मैं आपको यह कह रहा हूं, अगर भाई ट्रेंट बोल्ट को आज नई गेंद के साथ विकेट मिला और इसी टी ट्वेंटी मैच में एमआई की टीम ने यह गलती कर दी कि भाई साथ साथ ब्रेविस को बल्लेबाजी पे भेज दिया और साथ ही साथ राजस्थान की टीम ने ट्रेंट बोल्ट से गेंदबाजी कराई, तो भाई ट्रेंट बोल्ट जो है वो इस बल्लेबाज को आउट कर सकता है। ठीक है, तो ट्रेंट बोल्ट को एक साथ या तो दो विकेट मिलेगा या फिर ट्रेंट बोल्ट को आज इस टी ट्वेंटी मैच में कोई भी विकेट नहीं मिलेगा। इस बात को ध्यान में रख के अपना फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाना।
इसके बाद सूर्य आया बल्लेबाजी करने। सूर्या के सामने भाई ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों का थोड़ा इस्तेमाल करते हैं, तो सूर्या को पहले दिक्कत थी ipl 2022 से पहले, अब भी दिक्कत है, लेकिन फिलहाल भाई सूर्या ने जो है ठीक ठाक बल्लेबाजी की है ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने ipl 2022 में। बस सूर्या को थोड़ा सा ऊपर बल्लेबाजी करने भेजना होगा। साथ ही साथ दोस्तों अगर हम ऑफ ब्रेक गेंदबाजों के सामने परफॉर्मेंस की बात करें तो ऑफ ब्रेक गेंदबाज के सामने पिछले टी मैच में सूर्या आउट हुआ, वैसे रिसेंट परफॉर्मेंस सूर्या की अच्छी है। दोस्तों सूर्या का रियलिटी चेक कर लो, बोल्ट के सामने ठीक है, हर्षित के सामने ठीक है, अश्विन के सामने ठीक है, चहल की बावन बॉल में पैंसठ किया, दो बार आउट हुआ। यानी दोस्तों सूर्य कुमार यादव ने जो है परफॉर्मेंस ठीक ठाक किया राजस्थान टीम के गेंदबाजों के सामने। अगर दोस्तों आपने आज इस मैच में ट्रेंट बोल्ट को शामिल किया और ट्रेंट बोल्ट को अपनी फैंटेसी टीम का कप्तान बनाते हो तो ट्रेंट बोल्ट के विकेट चटकाने के जो चांस है वो एमआई टीम के टॉप तीन बल्लेबाजों के सामने ज्यादा है कंपेयर में मध्यक्रम के बल्लेबाजों के, तो इस चीज को ध्यान रखना। अब दोस्तों चलिए बात करते हैं तिलक वर्मा के बारे में, कायरन पोलार्ड के बारे में। फिलहाल दोस्तों तिलक ने ipl 2022 में अच्छी बल्लेबाजी की है। अगर तिलक को बल्लेबाजी में थोड़ा ऊपर भेजा जाए तो भाई ये जितना लंबा खेलेगा टीम के लिए उतना फायदा होगा, क्योंकि एक तो टीम का विकेट नहीं जाएगा, साथ ही साथ अगर ये सेट हो गया तो इसके अंदर पोटेंशियल है कि रन रेट को एक्सेलरेट कर सकती है। फिलहाल दोस्तों इसको मैं अगर बताऊं तो भाई काफी नीचे एमआई का टीम यूज कर रहा है, जैसे एमआई टीम इसे ऊपर यूज करेगा रन बनाएगा। पिछला टी मैच राजस्थान टीम के साथ खेला, उसी टी मैच में सूर्या नहीं खेला था तो इसे चार पे खिलाया गया था और चार पे बल्लेबाजी कर भाई इसने ढेर सारे रन उसी टी मैच में राजस्थान टीम के सामने बनाए थे। कायरन पोलार्ड दोस्तों इसके बारे में प्रेडिक्शन क्या करें, क्योंकि इसका पता ही नहीं चल रहा बल्ले के साथ कैसी परफॉर्मेंस कर रहा है। हालांकि मैं तो बस एक बात जानता हूं, जब कायरन पोलार्ड बल्लेबाजी करने आएगा तो राजस्थान का टीम अपने लेग स्पिन गेंदबाज चहल के साथ इसके सामने गेंदबाजी कराएगी। अब देखो तिलक वर्मा अश्विन के सामने, वर्मा लेफ्ट हैंड है लेकिन अश्विन की 10 बॉल में 19 किया, एक बार आउट हुआ। यहां से वर्मा लेफ्ट हैंड है, चहल है लेग स्पिन, 12 बॉल में 21 किया, आउट नहीं हुआ। यानी दोस्तों स्पिन गेंदबाजों के सामने तिलक वर्मा ने अच्छी बल्लेबाजी की है। पोलार्ड की बात करें, ट्रेंट बोल्ट ने एक बार आउट किया, अश्विन ने इसको पांच बार ही आउट किया। और मैं कह रहा जब पोलार्ड बैटिंग करेगा तो जो टीम है राजस्थान का अपने स्पिन गेंदबाज चहल को लेकर आएगा, क्योंकि चहल ने इकसठ बॉल में इसको चार बार आउट किया, रन तिरासी जरूर दिया, लेकिन दोस्तों रिसेंट टाइम में कायरन पोलार्ड को लेग स्पिन गेंदबाजों ने आउट किया। अब दोस्तों देखो मैं आपको एक चीज समझा रहा हूं, इस टी मैच में बड़ी खास है जिसे आप ध्यान से जरूर समझिएगा। देखो आप लोग क्या है, आज इस टी मैच में अगर चहल को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल करते हैं और आप लोग ये चाहते हैं कि भाई चहल को विकेट मिल जाए, तो एक चीज का ध्यान रखना, चहल को जो विकेट है वो बल्लेबाज नंबर छह सात आठ का मिलेगा। यानी देखो क्या होगा, मान लो आपने आज फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाया राजस्थान टीम के गेंदबाजों के पक्ष में, तो भाई आपने अगर ट्रेंट बोल्ट को लिया तो पहले ये एक्सपेक्टेशन करना कि ट्रेंट बोल्ट जो है वो एमआई टीम के टॉप तीन बल्लेबाजों का सुपड़ा साफ कर दे। अगर दोस्तों ट्रेंट बोल्ट इस मैच में परफॉर्मेंस करेगा और एमआई टीम के टॉप तीन बल्लेबाजों का सुपड़ा साफ करेगा तो उसके बाद सूर्या, तिलक और पोलार्ड खेलेंगे। और दोस्तों सूर्या और तिलक में से किसी भी एक बल्लेबाज का विकेट गिरा तो उसके बाद पोलार्ड, डायनल सैम, जयदेव उनादकट वगैरह आएंगे। और दोस्तों अगर चहल के सामने पोलार्ड, डायनल सैम, उनादकट वगैरह गेंदबाजी करते हैं तो चहल को विकेट मिलेगा। अगर सूर्य, तिलक वर्मा बल्लेबाजी करते हैं तो दोस्तों सूर्य और तिलक वर्मा अपनी गलती के चलते चहल के सामने आउट हो जाए वो एक अलग बात है, वरना मुझे नहीं लगता कि चहल आज टीम के मध्यक्रम के इन बल्लेबाजों को आउट करेगा। तो बात बड़ी सिंपल है, अगर भाई आज आपने अपनी फैंटेसी टीम में सूर्या को कप्तान, तिलक को वाइस कप्तान बनाया तो आप लोग ये चाहते हैं कि एमआई टीम के दोनों बल्लेबाज अच्छा खेलें। अच्छा खेलने का मतलब आप कम से कम दोनों बल्लेबाज से सत्तर अस्सी की एक्सपेक्टेशन रखेंगे। बैटिंग दोनों मध्यक्रम में कर रहे हैं, मध्यक्रम में अगर सत्तर से अस्सी स्कोर करना है तो गेम के इसी फेस में चहल गेंदबाजी करेगा। चहल गेंदबाजी करेगा तो इसका मतलब ये है कि आप लोग नहीं चाहते भाई चहल को विकेट मिले। अगर आप लोग नहीं चाहते चहल को विकेट मिले तो भाई चहल को अपनी फैंटेसी टीम से बाहर कर देना। तो बस आपको यह सोचना पड़ता है कि भाई आज इस टी मैच में आपने कौन कौन से खिलाड़ियों को टीम में लिया, वो कौन सी पोजीशन पे बैटिंग करेंगे, जिस पोजीशन पे वो बैटिंग करेंगे गेम के उस फेस में अपोनेंट टीम अपने कौन से गेंदबाजों का इस्तेमाल करेगा और उसी के अकॉर्डिंग अपने कप्तान वाइस कप्तान का फैसला कीजिए और ग्रैंड लीग स्मॉल लीग के फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाइए। अगर दोस्तों आप लोग ऐसा करके आज अपना फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाएंगे तो आप लोग मुझे समझाइए आज आपको कौन हरा सकता है। अब दोस्तों आज मैंने आपको वीडियो में ये तो समझा दिया भाई कौन से बल्लेबाज को कौन सा गेंदबाज आउट करेगा या कौन सा बल्लेबाज कौन से गेंदबाज के सामने रन बना सकता है। लेकिन कुछ लोगों की ये डिमांड होती है कि भाई अब हमें थोड़ा सा पिच रिपोर्ट के बारे में बताइए। दोस्तों देखिए मुकाबला डीवाई पाटिल स्टेडियम में खेला जाएगा, लेकिन आप लोग जानते हैं अपने पास एक फीचर है कि भाई टॉस हो जाने के बाद कौन सा टीम पहले बैटिंग कर रहा है, कौन सा टीम पहले बॉलिंग करेगा, मैच कौन सी पिच पे खेला जा रहा है, क्या पिच में घास है या पिच में घास नहीं है, पिच बल्लेबाजों को सपोर्ट कर रहा है, स्पिन को, तेज गेंदबाजों को। जैसे ही मैच नजदीक आता है हमें पता चलता है, ठीक है। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, हम मैच से पहले प्रिपरेशन कर लेंगे जो कि मैंने आपको करा दी, और मैच के टाइम पे जो भी कोई मेरे पास अपडेट होगा पिच को लेके वो सारी टेलीग्राम में शेयर करूंगा। इसलिए दोस्तों कहता हूं जब आपके पास ये फीचर अवेलेबल है कि भाई टॉस के बाद आप सब चीजों को ध्यान में रख के अपनी टीम को फाइनल बना सकते हैं, तो बस टॉस से पहले इंफॉर्मेशन लो और टॉस के बाद इंफॉर्मेशन को एग्जीक्यूट कर दो। अगर आप दोस्तों ऐसा करते हैं तो आप विन करेंगे, क्योंकि किसी भी काम में अगर आपने सक्सेस पानी है तो भाई प्रिपरेशन करना बड़ा जरूरी है। फिलहाल डीवाई पाटिल में ये साल तेरह टी ट्वेंटी मैच खेले गए, सात बार पहले गेंदबाजी और छह बार बल्लेबाजी वाली टीम ने मैच को जीता। डीवाई पाटिल स्टेडियम दोस्तों न्यूट्रल रहा है, यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम का औसतन स्कोर पिछले पांच टी ट्वेंटी मैच में वन सिक्सटी सेवन है और गेंदबाजी वाली टीम का वन फिफ्टी सेवन है। अगर दोस्तों पिछले पांच टी ट्वेंटी मैच में खिलाड़ियों द्वारा की गई परफॉर्मेंस की मैं बात करूं तो दोस्तों ध्यान दीजिए, मेरे अकॉर्डिंग तो भाई तेज गेंदबाजों ने ठीक ठाक गेंदबाजी की है, क्योंकि आप देखिए तेज गेंदबाजों ने ये मैदान में सबसे ज्यादा पिछले पांच टी ट्वेंटी मैच में छप्पन विकेट चटकाया है। स्पिन गेंदबाजों को सिर्फ ग्यारह विकेट मिला, स्पिन गेंदबाजों का औसत भी पैंतालीस का है, तेज गेंदबाजों का जो औसत है वो उन्नीस दशमलव पांच पांच का है। यानी दोस्तों स्पिन गेंदबाजों के सामने तेज गेंदबाजों को विकेट मिलने की जो संभावना है वो ज्यादा है। तो इस चीज को ध्यान में रख के फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन आप बना सकते हैं। यहां भी आप डिटेल में जाएंगे तो पाएंगे पहली पारी में तेज गेंदबाजों ने सत्ताईस तो स्पिन ने छह चटकाए, दूसरी पारी में तेज गेंदबाजों ने अड़तीस तो स्पिन ने पांच चटकाए। यानी तेज गेंदबाजों का दबदबा आपको देखने को मिल सकता है। स्पिन गेंदबाजों को तभी दोस्तों इस मैदान में विकेट मिलेगा जब भाई कोई बल्लेबाज कोई गैर जिम्मेदाराना शॉट खेलेगा या किसी गेंदबाज के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करेगा। फिलहाल दोस्तों गेंदबाजी में देखो राशिद ने पिछले मैच में कोलकाता के दो बल्लेबाजों को आउट किया, मुकेश चौधरी लेफ्ट आर्म मीडियम था, एमआई की टीम ने यहीं पे मैच खेला, तीन विकेट मुकेश चौधरी के थे, फैफ ने छियानवे किया, मलिक ने चार विकेट चटकाए थे, हार्दिक पांड्या ने सत्तासी नोट आउट किया। पिछले दो टी ट्वेंटी मैच जो इन दोनों टीमों ने इसी वेन्यू में खेले, दोनों टीम अपने पिछले दोनों टी ट्वेंटी मैच हार चुकी है।
अब दोस्तों देखिए, आपने प्रिपरेशन कर लिया और प्रिपरेशन को टॉस के बाद एग्जीक्यूट तो कर रहे हो, लेकिन दोस्तों आप इन्वेस्टमेंट भी तो करोगे। अगर आप लोग इस मैच में इन्वेस्टमेंट करते हो और दोस्तों आप किसी ऐसे एप्लीकेशन की तलाश में है जहां पे आप पैसा डिपॉजिट करें तो आपको कैशबैक भी मिले, आपको रियल मनी भी मिले, तो यार आप प्लेस्पोर्ट एप्लीकेशन को आज डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्योंकि प्लेस्पोर्ट एप्लीकेशन पे मेगा डिपॉजिट ऑफर चल रहा है तीस अप्रैल और एक मई के लिए। यहाँ पे दोस्तों आपको एक स्लैब दिया गया है, अगर आप ये स्लैब के अंदर से कोई भी एक अमाउंट का डिपॉजिट करेंगे तो आपको इतना यहां से बोनस मिल सकता है और इतना आपको रियल मनी मिल सकता है। यानी दोस्तों पैसा आप एक बार डिपॉजिट कर रहे हैं लेकिन फायदे आपको डबल मिल रहे हैं, कैश बैक भी मिल रहा है, रियल मनी भी मिल रहा है। इसलिए दोस्तों अगर आप किसी ऐसी एप्लीकेशन की तलाश में हैं जहां पे आप पैसा डिपॉजिट करना चाहते हैं तो आज की तारीख में प्लेस्पोर्ट वो एप्लीकेशन आपकी हो सकती है। अब दोस्तों बात करेंगे मेरे फाइनल टीम कॉम्बिनेशन के बारे में, लेकिन उससे पहले दोस्तों एक चीज कहना चाहूंगा, अगर भाई आज आपको मेरे द्वारा बनाए गए फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन में कोई खिलाड़ी पसंद ना आए तो आप लोग वीडियो में शेयर की गई इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करते हुए खुद से अपनी टीम में चेंजेस कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों आप लोग जानते हैं मेरा एक मकसद है, मैं चाहता हूं आप सबको इंडिपेंडेंट बनाना। मैं चाहता हूं भाई जो इंफॉर्मेशन आपको मैंने वीडियो में दी उसका इस्तेमाल कर आप खुद से भी अपने फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना लें, ताकि आपको कॉपी करने की जरूरत ना हो या फिर आप टीम के लिए किसी दूसरे पे डिपेंडेंट ना रहे। फिलहाल दोस्तों टीम कॉम्बिनेशन के बारे में बताऊंगा, लेकिन जैसा कि आप लोग जानते हैं भाई आज इस वीडियो में मेहनत काफी ज्यादा लगी है, दिन का दूसरा वीडियो है और इसलिए दोस्तों वीडियो को लाइक करना बनता है। क्योंकि यार देखो ये मत सोचना भाई मैंने पहली वाली वीडियो को लाइक कर दिया दूसरी वाली को ना करूं, क्योंकि दोस्तों मैंने भी तो आपके लिए पहला वीडियो बनाया और उसके बाद दूसरा वीडियो भी शूट कर रहा हूं। अगर दोस्तों मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर सकता हूं तो क्या आप लोग सिर्फ मेरे वीडियो को लाइक नहीं कर सकते? क्या आप लोग मुझे अपना प्यार और सपोर्ट नहीं दे सकते? उम्मीद करता हूं दोस्तों आपका प्यार और सपोर्ट आज मुझे जरूर मिलेगा और आप लोग वीडियो पर लाइक भी जरूर से कर देंगे। फिलहाल दोस्तों देखिए टॉस से पहले मैंने टेम्पररी टीम बनाई है, मैं आपको खुल्लम खुल्ला कह देता हूं भाई डरने वाली कोई बात नहीं है कि भाई ये मेरी टेम्पररी टीम है, फाइनल टीम तो मैं टॉस के बाद बनाऊंगा पिच को देखते हुए। क्योंकि दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया भाई आज सब लोग चहल को अपनी फैंटेसी टीम में वाइस कप्तान बना रहे हैं, लेकिन जैसा कि हमने डीवाई पाटिल स्टेडियम में देखा यहां तो तेज गेंदबाजों को सपोर्ट होता है, तो इवन दोस्तों आज हम अपनी फैंटेसी टीम में चहल को ड्रॉप भी तो कर सकते हैं ना। तो बस हम टॉस का वेट कर रहे हैं कि देखेंगे कौन सी टीम पहले बैटिंग बॉलिंग कर रही है, कौन सी टीम ने किन किन बल्लेबाज को खिलाया, उसके सामने कौन से गेंदबाज अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, उसी के बाद अपना आखिरी फैसला करेंगे। फिलहाल सेफ्टी पर्पज से दोस्तों आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में ईशान, जोस बटलर, संजू को ले सकते हैं। कप्तान दोस्तों सेफ्टी पर्पज से स्मॉल लीग में बटलर को बनाया, लेकिन वही चीज की मैं सलाह दे रहा हूं, अगर भाई आपने जसप्रीत को कप्तान बना दिया तो बटलर को वाइस कप्तान मत बनाना, बटलर को कप्तान बना के जसप्रीत को वाइस कप्तान बना सकते हो। ऐसा इसलिए कि मान लो भाई आज बटलर को अच्छा स्टार्ट मिल गया, ठीक है, जसप्रीत दोस्तों विकेट नहीं चटका पाया तो जसप्रीत पीछे आके नीचे विकेट चटका ले तो ऐसा वाइस कैप्टन ही सक्सेस हो जाएगा। लेकिन अगर आपने जसप्रीत को कप्तान बना दिया तो बटलर ऐसा वाइस कैप्टन सक्सेस नहीं हो पाएगा, तो इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है। बैटिंग में सूर्या, तिलक और रोहित शर्मा है। अब दोस्तों देखो तिलक आपको मेरी फैंटेसी टीम में नजर आ रहा है, लेकिन अगर तिलक दोस्तों हमेशा की तरह वापस से आज इस टी ट्वेंटी मैच में नंबर पांच पे बैटिंग करेगा तो शायद मैं तिलक को अपनी फैंटेसी टीम से ड्रॉप कर दूंगा। लेकिन अगर तिलक चार पे बैटिंग करेगा और एमआई की टीम ब्रेविस को बाहर करेगा तो मैं तीनों बल्लेबाजों के साथ आज जा सकता हूं। इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे पदिकल को टीम में ले रखा है, लेकिन पदिकल को जो है एमआई टीम का तेज गेंदबाज जसप्रीत परेशान कर सकता है। और जबकि आप देखोगे मैंने जसप्रीत को भी टीम में लिया, तो दोस्तों मैं खुल के आपको कह सकता हूं जो मेरा ये फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन देख रहे हैं, ये टीम आपको ग्रैंड लीग विन नहीं कराएगा, ये टीम बस सेफ्टी पर्पज से बनाया गया है। अगर ग्रैंड लीग विन करनी है तो भाई यहां से हम पदिकल को भी ड्रॉप कर सकते हैं, हम यहां से चहल को भी ड्रॉप कर सकते हैं। कैसे क्यों मैंने आपको समझा दिया। ऐसा ऑलराउंडर अश्विन को फैंटेसी टीम में रखा, गेंदबाजी में जसप्रीत, चहल और ट्रेंट बोल्ट फिलहाल मेरे पास है। लेकिन टॉस के बाद दोस्तों आपको ऐसा देखने को मिल सकता है कि मेरी फैंटेसी टीम में ज्यादा तेज गेंदबाज आ जाए, क्यों मैं ज्यादा तेज गेंदबाजों को भी टीम में शामिल कर सकता हूं। सब कुछ मैंने आज आपको वीडियो में समझा दिया। फिलहाल दोस्तों बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अब आपके साथ वापस एक बार फिर मुलाकात होगी टॉस के बाद टेलीग्राम चैनल में। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो फिर आज ये वीडियो देखने के बाद जरूर से ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।